बड़ी खबर यह है कि किन्नौर में 28 जुलाई तक भारी बरसात को लेकर चेतावनी। इधर जिला प्रशासन ने भी लोगों से अपील की है कि नदी नालों के नजदीक ना जाएं। एडवाइजरी बाकायदा जारी की गई है। अधिक ऊंचाई वाले इलाकों में ट्रैकिंग ना करें, लोग सुरक्षित स्थानों पर रहने की अपील की गई है, क्योंकि देखिए एक बार फिर मौसम बिगड़ सकता है। ऐसे में लैंडस्लाइड एक बड़ी समस्या, नदी नाले पहले से उफान पर है और इस वक्त कह सकते हैं कि प्रकृति मानो रौद्र रूप दिखा रही है। आए दिन जो तस्वीरें देखने में मिल रही है, कहीं बादल फट रहा है, नदी नाले उफान पर है, कई जगहों पर बाढ़ की स्थिति बन गई है, कई शहरों में अभी भी जलभराव एक बड़ी समस्या बनता जा रहा है। ऐसे में किन्नौर में एक बार फिर से मौसम बिगड़ने के आसार देखते हुए प्रशासन की तरफ से एडवाइजरी जारी की गई है। लोगों से कहा गया है कि ऊंचाई वाली जगहों पर ट्रैकिंग करने के लिए ना जाएं। और ज्यादा जानकारी के लिए Khabrain Abhi Tak के संवाददाता सुरेंद्र चौहान इस वक्त हमारे साथ फोन लाइन पर जुड़ चुके हैं। सुरेंद्र, देखिए किन्नौर में आने वाले दिनों में मौसम और ज्यादा बिगड़ सकता है, प्रशासन ने एडवाइजरी जारी की है, फिलहाल मौसम कैसा है और क्या लगता है फिर भारी बरसात के आसार बनते हैं?
जी आरती, बिल्कुल। जनजातीय क्षेत्र जिला किन्नौर में जो है एक बार फिर मौसम जो है खराब हो गया है। आज सुबह से ही बारिश का दौर जारी है और जहां तक हम जिला किन्नौर की बात करें तो पहाड़ी क्षेत्र होने की वजह से यहाँ पर जो है भूस्खलन की संभावना बहुत ज्यादा बनी रहती है। ऐसे में प्रशासन द्वारा लोगों को आग्रह किया गया है और एडवाइजरी भी जारी की गई है कि वो ऊंचाई वाले क्षेत्रों पे ना जाए और किसी तरह की ट्रैकिंग ना करे। अगर ऐसे कोई भी अगर आपदा या आपदा होती है तो प्राकृतिक आपदा होती है तो इसकी सूचना जो है आपदा प्रबंधन दल को सूचित करें ताकि जो है कोई भी किसी भी तरह की जो जानी नुकसान को बचाया जा सके। जी।
चलिए, बहुत शुक्रिया सुरेंद्र, तमाम जानकारी आपने दर्शकों तक पहुंचाई है। तो Himachal में इस समय कुदरत की एक आफत देखने को मिल रही है, लगातार देखा जा रहा है भारी बरसात अपने साथ समस्याएं की समस्याएं लेकर आ रही है। नदी नाले पहले से उफान पर है, कई जगहों पर बार बार लैंडस्लाइड हो रहा है और अब एक बार फिर से भारी बरसात को लेकर अनुमान लगाया गया है। ऐसे में किन्नौर में प्रशासन ने एडवाइजरी जारी की है, लोगों से कहा गया है ज्यादा ऊंचाई वाली जगहों पर ना जाएं, ये खतरनाक हो सकता है, ट्रैकिंग करने के लिए ना जाएं, क्योंकि देखिए मौसम बिगड़ रहा है। अगर मौसम बहुत ज्यादा बिगड़ता है तो लैंडस्लाइड एक समस्या हो सकता है। इधर नदी नाले पहले से उफान पर हैं।